कल 15 अगस्त को लेकर patna के गांधी मैदान में तिरंगा फहराया जाएगा। स्वतंत्रता दिवस को लेकर जिला प्रशासन की ओर से बड़ी तैयारी की गई है। ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर भी नया रूट बनाया जाएगा। सुरक्षा के लिहाज से कई रूटों को डाइवर्ट किया गया है। कई सड़कों पर गाड़ियों के परिचालन पर रोक लगा दी गई है। गांधी मैदान पहुंचने में किसी को कोई परेशानी ना हो, इसके लिए खास व्यवस्था की गई है। इस खबर पर और अधिक जानकारी दे रहे हैं News18 संवाददाता आनंद अमृतराज।
15 अगस्त को लेकर प्रशासनिक तैयारियां पूरी कर ली गई हैं और साथ ही 15 अगस्त को जो ट्रैफिक व्यवस्था है उसमें भी बड़ा बदलाव किया गया है। और जिला प्रशासन ने जो तय किया उसके हिसाब से मजहरुल हक पथ हो, डाकबंगला चौराहा हो, कवि गुरु रविंद्रनाथ चौक हो, गांधी मैदान, चिल्ड्रंस पार्क तथा सामान्य वाहनों के लिए परिचालन पर पूरी तरीके से रोक रहेगी, यानी कि इन रास्तों में सामान्य परिचालन भी बंद किए जाएंगे। इसके अलावा न्यू डाकबंगला रोड से एसपी वर्मा रोड में वाहनों को एंट्री नहीं दी जाएगी, ये बेहद महत्वपूर्ण है, यानी कि डाकबंगला रोड से एसपी वर्मा रोड में वाहनों की एंट्री नहीं दी जाएगी। साथ ही कोतवाली से पुलिस लाइन तक पूरब की ओर जाने वाले सभी रास्ते कार्यक्रम खत्म होने तक बंद रहेंगे, यानी कि जब तक 15 अगस्त का आयोजन होते रहेगा कोतवाली से पुलिस लाइन तक पूरब की ओर जाने वाले सभी रास्ते बंद रहेंगे। इसके अलावा वोल्टास मोड़ से उत्तर की ओर जाने वाले वाहन विद्यापति और बुद्ध मार्ग होते हुए पुलिस लाइन तिराहा की ओर जाएंगे, ये भी बेहद महत्वपूर्ण है। साथ ही छज्जू बाग से TN Banerjee road, JP गोलंबर की तरफ वाहनों की एंट्री भी बंद रहेगी, तैयारी की गई। इसके अलावा जेपी गंगा पथ से एन सिन्हा इंस्टीट्यूट गांधी मैदान की ओर सिर्फ पास धारक वाहन ही आ सकेंगे, यानी कि जिनके पास पास होगा वही जेपी गंगा पथ से एन सिन्हा इंस्टीट्यूट गांधी मैदान की ओर सिर्फ आ सकेंगे। इसके अलावा अन्य गाड़ियां आयुक्त कार्यालय के सामने मरीन ड्राइव की ओर डाइवर्ट कर दी जाएगी। patna वासियों को जाम की स्थिति का सामना न करना पड़े और आसानी से वो patna के ऐतिहासिक गांधी मैदान आ सके या फिर सड़कों पर उनका आवाजाही हो सके। कैमरामैन अमित के साथ आनंद अमित राज, News18 network, Patna.
और